Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे NAUSEA AND VOMITING के बारे में। तो हम सीखने वाले हैं ये कंडीशंस होने के रीजंस क्या होते हैं, मतलब कि उसके CAUSES, फिर उसके सिम्टम्स क्या होते हैं और किस तरह से ये कंडीशन का हम TREATMENT कर सकते हैं, कौन से MEDICINES वगैरह यूज़ किए जाते हैं NAUSEA VOMITING को ट्रीट करने के लिए, तो ये सीखेंगे डिटेल में। तो NAUSEA मतलब कि जी मचलना या फिर जी घबराना, और ये कंडीशन होने के बाद आपको उल्टी भी हो जाती है। तो इसको कैसे हम रोके, कैसे प्रिवेंट करें, कैसे मैनेज करें, तो सीखते हैं डिटेल में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being 2 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास Android फ़ोन है तो Android ऐप डाउनलोड करें iPhone यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझिए कि NAUSEA AND VOMITING क्या है। तो NAUSEA VOMITING के अंदर सबसे पहले शुरुआत होती है NAUSEA से। NAUSEA को, को हम सिंपली हिंदी में कहते हैं जी मचलना या फिर जी घबराना। तो ये एक ऐसी कंडीशन के जिसको हम कहते हैं मेडिकल टर्म्स के अंदर स्टमक डिस्कम्फर्ट की कंडीशंस। तो स्टमक के अंदर डिस्कम्फर्ट होता है, मतलब कि हमारे पेट के अंदर कुछ अनकंफर्टेबल जैसी कंडीशन प्रोड्यूस होती है, डिस्कम्फर्ट हो जाता है। तो उसके कारण आपको ऐसे सेंसेशन होते हैं कि आप जो है वो VOMITING कर दें। तो ये जो सेंसेशन प्रोड्यूस होते हैं वो सेंसेशन को कहा जाता है NAUSEA, कि उस वक्त आपका जी मचलता है, जी घबराता है और आप ऐसा फील करते हैं कि थोड़ी देर में आपको जो है वो VOMITING होगा। And nausea become a precursor to vomiting the content of the stomach, कि स्टमक के अंदर रहा जितना भी जो कंटेंट होता है वो VOMITING के थ्रू फिर वो हमारे बॉडी में से जो है वो बाहर निकल जाता है। अब आपके माइंड में सवाल ये होगा कि ऐसा होता क्यों, तो उसके बहुत सारे रीजंस होते हैं, वो हम आगे CAUSES के अंदर जो है वो डिस्कस करेंगे। और ये कोई डिसीज़ नहीं है कि NAUSEA VOMITING जो है वो कोई बीमारी नहीं है, बट एक सिम्टम है कि जो दूसरे डिसऑर्डर से तो आपकी बॉडी के अंदर कोई डेफिशिएंसी वगैरह है या फिर आपको कोई प्रॉब्लम है डाइजेस्टिव सिस्टम रिलेटेड, तो उसके अंदर ये सिम्टम्स जो है वो सबसे पहले डेवलप होता है कि गैस्ट्रिक जो आपका ट्रैक होता है कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल हम कहते हैं जीआई ट्रैक, तो जीआई ट्रैक के अंदर स्पेशली समझो कि स्टमक के अंदर कोई डिस्कम्फर्ट है तो उसके कारण मेनली जो है वो NAUSEA VOMITING की कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है।
तो NAUSEA VOMITING को मेडिकल टर्म्स के अंदर कई बार EMESIS कहा जाता है कि EMESIS जो है वो मेडिकल टर्म है कि जो VOMITING का जो प्रोसेस होता है कि सबसे पहले जी मचलना फिर VOMITING हो जाना, तो उसको मेडिकल टर्म के अंदर कहा जाता है EMESIS। और nausea and vomiting can have a causes that aren't due to underlying disease. तो जैसे अभी हमने बात की कि कोई डिसीज़ नहीं है NAUSEA VOMITING, कोई बीमारी नहीं है, सिम्टम है कि आपके बॉडी के अंदर कोई ऐसे दूसरे कुछ डिसीज़ भी हो सकते हैं। और उसमें स्पेशली जो जीआई ट्रैक है, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक, क्योंकि जो आपका पाचन तंत्र कहते हैं, तो जो पाचन तंत्र से जुड़ी जो कुछ बीमारियां होती है तो उसके अंदर ये NAUSEA VOMITING जो है वो एक सिम्टम बनता है। जैसे कि आप देखो तो फूड पॉइजनिंग हुई है तो फूड पॉइजनिंग के अंदर स्पेशली हमारे स्टमक के अंदर ही डिस्कम्फर्ट प्रोड्यूस होता है। फिर मोशन सिकनेस की जो कंडीशन की जब आप कोई जगह पे ट्रैवल कर रहे हैं व्हीकल के अंदर, किसी भी व्हीकल में, कि चाहे वो बाय एयर कर रहे हैं, बाय वाटर कर रहे हैं या फिर बाय रोड आप किसी भी व्हीकल के अंदर ट्रैवल कर रहे हैं तो भी आपको ये कंडीशन होगा। ओवर ईटिंग, काफ़ी ज़्यादा खाना खा लिया है तो भी ये होता है। हैंगओवर हो चुका है, और प्रेगनेंसी के दौरान भी ये एक सिम्टम जो है वो डेवलप होता है। पहले तीन महीने की जो प्रेगनेंसी होती है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर जो हम कहते हैं, तो उसमें भी ये प्रॉब्लम होता है। And it is prevented using the anti emetic drugs. तो इसीलिए देखो कि जो वर्ड है EMESIS, तो EMESIS को ट्रीट करने के लिए जो मेडिकेशंस यूज किए जाते हैं उसको कहा जाता है ANTIEMETICS मेडिकेशन। तो ये होने के आप रीज़न देख लो कि जैसे अभी हमने बात की कि बहुत सारे रीज़न से जैसे NAUSEA VOMITING की कंडीशन होती है। तो एक जो फर्स्ट है फूड बॉर्न डिसीज, मतलब कि एक सबसे सिंपल एग्जांपल है उसका फूड पॉइजनिंग। तो जो फूड के कारण होने वाली जो बीमारी है कि काफ़ी ज़्यादा खा लिया है या फिर कॉन्टामिनेटेड फूड आपने खा लिया है, कॉन्टामिनेटेड वाटर ले लिया है, तो भी कई बार फूड पॉइजनिंग जैसी कंडीशंस हो जाती है। इनडाइजेशन होना, एक्सेसिव स्टमक एसिड प्रोड्यूस होना, तो भी NAUSEA VOMITING हो जाते हैं। बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शंस के अंदर, वायरल गैस्ट्रोएंटेराइटिस के अंदर, स्टमक के अंदर कोई बग है, मोशन सिकनेस है, एसिडिटी या फिर गैस ट्रबल है, माइग्रेन टाइप का हेडेक है आपको, ये खास कि जब आपको माइग्रेन हेडेक का प्रॉब्लम होता है तो उस वक्त आप देखना आपके माइंड के अंदर थोड़ा थोड़ा ये जो पेन जो है वो स्टार्ट हो जाएगा माइग्रेन हेडेक के अंदर, आपके हेड के अंदर। और फिर उसके बाद क्या होगा कि जी मचलना स्टार्ट हो जाएगा, जी घबराना स्टार्ट होगा और आपको जो है वो VOMITING हो जाती है। फिर हम समझे प्रेगनेंसी के अंदर सीवियर कफ है आपको तो भी हो सकता है, डायरिया के अंदर, कैंसर कीमोथेरापी की जो मेडिकेशंस होती है, थायराइड डिसऑर्डर्स के अंदर भी ये NAUSEA VOMITING होते हैं। और हमने जो आप रेगुलरली PHARMAROCKS के वीडियोस देखते होंगे तो हमने बहुत सारे मेडिकेशंस की भी स्टडी की है, एंटीबायोटिक्स मेडिकेशंस की हमने स्टडी की है डिटेल में। फिर ऐसे कितने भी सारे अलग अलग मेडिकेशंस की जो हम रोजिंदा जीवन में यूज़ करते हैं, एज वेल एज अलग अलग डिसीज एंड डिसऑर्डर्स के इलाज में यूज़ होती है। तो उसमें अब कई बार एक पोर्शन डिस्कस करते हैं साइड इफेक्ट वाला। तो साइड इफेक्ट में देखना बहुत सारे मेडिकेशंस के ये साइड इफेक्ट होते हैं कि उनको एक्सेसिव लेने से या फिर उनके साइड इफेक्ट के कारण NAUSEA VOMITING जैसा लोगों को फील होता है। तो ये जो है वो एक सिम्टम बनता है कि जब आपको कोई बीमारी है या फिर आपकी कोई बीमारी का इलाज हो रहा है तो वो मेडिकेशन के साइड इफेक्ट के कारण भी NAUSEA VOMITING हो सकता है। तो कई बार NAUSEA VOMITING प्रिवेंट हो इसलिए जो आपकी कोई TREATMENT चल रही है तो उसके साथ NAUSEA VOMITING को प्रिवेंट करने के MEDICINES भी साथ में दिए जाते हैं। तो वो मैं आपको आगे समझाऊंगा। दूसरे रीज़न समझ लीजिए कि जो मोशन सिकनेस हम कहते हैं कि आप कई जगह पे ट्रैवल कर रहे हैं तो वहाँ पे फिर सी सिकनेस होता है कई बार कि आप जहाज़ वगैरह में ट्रैवल कर रहे हैं तो भी लोगों को ये NAUSEA VOMITING हो जाता है। अर्ली स्टेजेस ऑफ प्रेगनेंसी, और उसमें भी जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर कहा जाता है, ट्वेल्व वीक की जो प्रेगनेंसी होती है तब तक ये NAUSEA VOMITING जो है वो कॉमन सिम्टम बनता है प्रेगनेंसी का। फिर प्रेगनेंसी के अंदर 50 टू 90% केसेस के अंदर नोजिया है और 25 टू 55% को फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर कंटिन्यूसली VOMITING होते रहते हैं 12 वीक तक। फिर मेडिकेशंस के कारण होने वाले VOMITING, इंटेंस पेन के कारण होने वाले NAUSEA VOMITING, इमोशनल स्ट्रेसेस या फिर कोई डर है तो भी कई बार जी मचलता है और VOMITING हो जाती है, गैल ब्लेडर रिलेटेड डिसीज है, फूड पॉइजनिंग, इन्फेक्शन और उसमें भी स्पेशली स्टमक फ्लू। तो ऐसे बहुत सारे जो रीजंस की हमने भी अभी भी बात की कि CAUSES तो बहुत सारे हैं, बहुत सारे रीजन से NAUSEA VOMITING आपको हो सकता है। सिम्टम्स क्या डेवलप होते हैं तो वर्टिगो मतलब कि चक्कर आना, फिर एक्सेसिव स्वेटिंग मतलब कि काफ़ी ज़्यादा जो है वो पसीना होगा आपको, स्टमक आपका अपसेट रहेगा, डिजीनेस जैसा आप फील करोगे कि आपको नींद आ रही है ऐसा, उबासी लेना, फेंटनेस, कई बार चक्कर आ जाते हैं और पर्सन जो है वो गिर जाता है चक्कर के कारण कि वर्टिगो है तो वर्टिगो ज़्यादा हो जाते है तो फेंटनेस की कंडीशन हो जाती है। फिर ड्राई माउथ की भी कंडीशन फॉर्म होती है कुछ लोगों के अंदर, डायरिया हो जाते हैं, फीवर हो जाता है, एब्डोमिनल पेन भी होता है साथों साथ, और रैपिड पल्स, आपके पल्स रेट जो है वो इंक्रीज हो सकते हैं। तो ये NAUSEA VOMITING के दौरान होने वाले जो वो फेरफार है आपके बॉडी के अंदर कि जिसको हम कहते हैं उसके सिम्टम्स।
तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि कौन से होम रेमेडीज से NAUSEA VOMITING को आप ट्रीट कर सकते हैं। मेडिकेशंस तो है ही, बट मेडिकेशंस की आदत लगाने से पहले ज़रूरी है कि आप होम रेमेडीज ट्राई करें, जो हर्बल्स प्रेजेंट होते हैं वो, और घर पे ही नुस्खे करके आप जो है उसको प्रिवेंट कर सकते हैं। जैसे कि लेमन, कि आप समझो कि रेगुलरली लेमन्स खाते हैं, लेमन जूस वगैरह लेते हैं, नींबू पानी जिसको हम कहते हैं पीते हैं, तो भी आपका NAUSEA VOMITING प्रिवेंट रहेगा। फिर ऑरेंजेस खा सकते हैं, ऑरेंजेस भी नेचुरली ANTIEMETICS का काम करते हैं। जिंजर जो है वो भी काफ़ी पॉपुलर है कि ये अदरक का इस तरह से पीस करके आप आपके ओरल कैविटी के अंदर रखें, और जैसे कोई चॉकलेट खाते हैं, टॉफ़ी खाते हैं, ऐसे जो है वो उसको आप आपके ओरल कैविटी के अंदर रखें तो उसका जो रस है जैसे जैसे आपके बॉडी के अंदर जाता रहेगा तो वो NAUSEA VOMITING कम कर देगा। फिर पिपरमिंट जो पुदीना हम कहते हैं, वो उससे भी काफ़ी प्रिवेंट होती है कि आप पुदीना खा सकते हैं, सिन्नामोन ले सकते हैं। ये जो तज वगैरह जो हम कहते हैं सिन्नामोन, इंडियन स्पाइसेस के अंदर हमारे ये खास होते हैं, ये फूड प्रोडक्ट्स के अंदर। क्लव आप देख सकते हैं, क्लव भी समझो कि आप आपके माउथ में रखते हैं कि समझो कि आपको NAUSEA VOMITING का प्रॉब्लम है तो क्लव साथ में रखें। ल्यूकोराइस के भी ये जो रूट आते हैं उससे भी NAUSEA VOMITING प्रिवेंट होती है। तो ये जो हमने देखा वो है नेचुरल एंड होम रेमेडीज़। अब बात करते हैं कि NAUSEA VOMITING के लिए यूज़ होने वाले मेडिकेशंस, तो ANTIEMETICS. आगे भी मैंने आपको समझाया कि NAUSEA VOMITING को हम कहते हैं EMESIS, तो EMESIS को ट्रीट करनी है तो उसके लिए यूज़ होने वाले जो मेडिकेशंस मतलब कि एंटी EMESIS ऐसा वर्ड बनता है, और एंटी EMESIS पर से वर्ड आखिर में तैयार होता है एंटी इमेटिक्स। तो ये ANTIEMETICS ऐसे मेडिकेशन है कि NAUSEA VOMITING को प्रिवेंट भी करेगा और साथों साथ सप्रेस कर देगा कि आपको VOMITING शायद NAUSEA से ही कंडीशन जो है वो स्टॉप हो जाएगी, बट आगे VOMITING आपको नहीं होगी। An antiemetic is a drug that is used to effective against the vomiting and nausea both, and they used to treat motion sickness. किस तरह से ट्रैवल करते वक्त बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होता है कि जैसे ही कोई व्हीकल में बैठते हैं तो उनका जी मचलता है, फिर VOMITING हो जाती है। फिर मॉर्निंग सिकनेस का जो प्रॉब्लम होता है स्पेशली प्रेगनेंसी के दौरान, तो मॉर्निंग सिकनेस जो कंडीशन होती है कि अर्ली मॉर्निंग जो है वो आपको NAUSEA VOMITING होना प्रेगनेंसी का एक सिम्टम है। और प्रेगनेंसी ना हो तो भी कई बार कुछ लोगों का जी मचलता है, सुबह VOMITING हो जाती है, तो उसको भी ट्रीट करता है ये मेडिकेशंस की जिसको हम कहते हैं ANTIEMETICS। किस तरह से काम करते हैं तो ब्रेन के अंदर रहे जो VOMITING सेंटर्स होते हैं कि जो कुछ ऑर्डर मतलब कि ऐसी कोई स्मेल है, ऐसा कोई टेस्ट है या फिर ऐसा कोई फूड प्रोडक्ट है तो उसके कारण हमें कई बार VOMITING हो जाते हैं कि जो अभी हमने रीजंस देखे या फिर कोई मेडिकेशंस के कारण। तो ये जो ANTIEMETICS होते हैं, ये जो ब्रेन के जो सेंटर्स लिखे हैं कि जो VOMITING सेंटर्स वी सी लिखा हुआ है and C T Z chemo receptor trigger zone, तो उनकी जो एक्टिविटी है उसको इनहिबिट करता है कि जो रिस्पॉन्सिबल बनते हैं VOMITING के लिए। तो आप समझो कि इनको ही जो कम्प्लीटली बंद कर दिया जाए सेंटर्स को, VOMITING के सेंटर्स को, तो जो है वो VOMITING जो है वो क्या हो जाएगी, प्रिवेंट हो जाएगी। तो ANTIEMETICS यूज़ किए जाते हैं तो वो स्पेशली फाइव एच टी receptor जो मेडिकेशन है उनकी भी ये मैकेनिज्म है, और कुछ मेडिकेशन सी टी जेड के ऊपर असर करती है कि जो प्राइमरी एक मेन मैकेनिज्म बनता है ANTIEMETICS के लिए। POPULAR ANTIEMETICS के अंदर हम देखें तो Ondansetron जो है वो ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है, जिसके इंजेक्शन भी होते हैं। हॉस्पिटलाइज पेशेंट्स को Ondansetron के इंजेक्शन्स भी दिए जाते हैं, उसके टैबलेट्स भी अवेलेबल होते हैं। बट आपको मेन मेडिसिन का नाम याद रखना है Ondansetron. तो आप समझो कि कोई जेनेरिक स्टोर पे जाते हैं, प्रधानमंत्री जन औषधि स्टोर्स होते हैं, सस्ती दवाई की दुकानें होती है, तो वहाँ पे ये मेडिकेशंस आपको काफ़ी कम प्राइस में मिल जाते हैं। तो उसके ब्रांड नेम याद मत रखो आप, यूजुअली आप उसका मेन ये सॉल्ट कंपोजिशन याद रखो कि जैसे Ondansetron आपको पता होगा तो उसकी समझो कि ब्रांडेड मेडिसिन चालीस या पचास रुपये में आएगी और दस टैबलेट का आपको स्ट्रिप मिलता है। तो वही आप शायद जेनेरिक के अंदर जाओगे तो दस से बीस रुपये के अंदर आपको वो दस टैबलेट का जो स्ट्रिप है वो मिल जाएगी। तो हमेशा जो है वो मेडिसिन आप जो है वो याद रख सकते हैं उसके ये सॉल्ट कंपोजिशन से। तो Ondansetron जो है वो काफ़ी असरदार साबित होती है मेडिकेशंस। फिर बात करें सिन्नारिजिन की, तो सिन्नारिजिन का ये जो नीचे वाला है सिनारवेट करके, वो उसका ब्रांड नेम है। बट सिनारवेट समझो कि आपके एरिया में अवेलेबल नहीं है, तो सिंपली आपको सिन्नारिजिन नाम याद रखना है। तो सिन्नारिजिन जो आप किसी भी स्टोर पे जाओगे तो वहाँ पे आपको आसानी से मिल जाएगा कि ये जो है उसका मेन सॉल्ट कंपोजिशन और ये सिन्नारिजिन पॉपुलर एंटीमेटिक की कैटेगरी में आता है। उसी तरह से ये जो Granisetron है कि जैसे Ondansetron है उसी तरह से Granisetron, Domperidone का भी आपने नाम सुना होगा। तो Domperidone बहुत सारे अलग अलग ब्रांड नेम से बिकता है मार्केट के अंदर, बट मेन सॉल्ट आपको पता है कि Domperidone की जो NAUSEA VOMITING की मेडिकेशन है तो आप कहीं से भी उसको आसानी से परचेस कर सकते हैं। तो देखो ये एवोमाइन है, वो मेन ब्रांड है, बट उसके अंदर रहा मेडिकेशन नीचे लिखा हुआ है Promethazine. तो समझो कि आपके वहाँ पे वो एमोमाइन एवोमाइन अवेलेबल नहीं है, बट आप सिंपली स्टोर पे जाके या फिर आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स आपको Promethazine के नाम से मेडिसिन प्रिस्क्राइब करेंगे तो आप जो है वो आसानी से उसको यूटिलाइज कर सकते हैं। फिर NAUSEA VOMITING के मेडिकेशंस प्रेगनेंसी के दौरान कि ये जो रहते हैं आर एक्स ओनली, तो यहाँ पे आपको सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना है क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान ये यूज़ होते हैं। तो आपको जो है वो आपके जो डॉक्टर्स होते हैं, गायनेकोलॉजिस्ट डॉक्टर, उनको दिखा के ही ये मेडिकेशन यूज़ करनी होती है। जो सबसे सेफ कही जाए प्रेगनेंसी के दौरान जो NAUSEA VOMITING के लिए, तो ये है doxylamine succinate and pyridoxine hydrochloride के जो टैबलेट। तो देखो दो अलग अलग कंपनीज है, दोनों के ये जो ब्रांड नेम अलग है, बट सॉल्ट कंपोजिशन आप देखो, यहाँ पे भी doxylamine succinate and pyridoxine hydrochloride है, यहाँ पे भी डॉक्सिलामाइन है। तो अगर आपको ये पता हो कि डॉक्सिलामाइन VOMITING में यूज़ होता है तो उस वक्त जो है वो आपका जो है वो प्रॉपर नॉलेज जो है वो चेक होगा, because brand name तो चेंज हो जाते हैं कई बार, बट आपने ये याद रखा होगा डॉक्सिलामाइन, तो चाहे ब्रांड नेम कितने भी अलग अलग आए, आप जो है वो प्रॉपर जो है वो NAUSEA VOMITING ट्रीट कर पाएंगे। तो डॉक्सिलामाइन सक्सीनेट पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड के जो टैबलेट्स आते हैं वो प्रेगनेंसी के दौरान आप वन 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 इस तरह से भी ले सकते हैं, और ज़्यादा VOMITING हो तो एक और टैबलेट दिन में चार टैबलेट तक आप जो है वो यूज़ कर सकते हैं। And also use for morning sickness. तो सबसे सेफ मेडिकेशन कि जब आपको प्रेगनेंसी के अंदर NAUSEA VOMITING होता है। फिर नॉर्मल कंडीशंस, ये मेडिकेशन जो है वो सिर्फ ये वाला सिर्फ आपको प्रेगनेंसी में यूज़ करना है। नॉर्मल NAUSEA VOMITING है तो डॉक्सिलामाइन सक्सीनेट वगैरह यूज़ करने की इतनी ज़रूरत नहीं है। उसके बहुत सारे अल्टरनेटिव है, जैसे कि फाइव एच टी थ्री एंटागोनिस्ट जो है फार्माकोलॉजिकली क्लास के अंदर फाइव हाइड्रोक्सीट्रिप्टामाइन एंटागोनिस्ट, तो उसका ये Ondansetron का ये टैबलेट देख लो आप, सिर्फ चार मिलीग्राम का आता है। तो यहाँ पे देखो फिर से ब्रांड नेम यहाँ पे चेंज हो गया, यहाँ पे एमिसिड फॉर हो गया, बट और ये अलग है Ondansetron का ये इंजेक्शन, बट आपने ये नाम याद रखा होगा तो आसानी से आप जो है वो ये ANTIEMETICS मेडिकेशन याद रख सकते हैं। तो Ondansetron है, Granisetron और डोलासेट्रॉन है, तो ये सभी हो गए स्टेरॉइड, सॉरी सेट्रॉन, सभी के नाम के पीछे देखो सेम है, सेट्रॉन सेट्रॉन सेट्रॉन। तो ये सेट्रॉन वाली जो मेडिकेशन है वो ऑलवेज NAUSEA VOMITING के है, Ondansetron, ग्रेनी एंड डोला। फिर स्टेरॉइड्स, तो यूजुअली स्टेरॉइड की इतनी ज़रूरत नहीं रहती, बट समझे कि ये सब मेडिकेशंस का रेजिस्टेंस आ चुका है बॉडी के अंदर, आप भले Ondansetron खा रहे हैं फिर भी NAUSEA VOMITING ठीक नहीं हो रही, तो कई बार डॉक्सामिथासोन दिए जाते हैं स्टेरॉइड्स के अंदर। एंटी हिस्टामाइन के अंदर साइक्लिजिन यूज़ होता है, Promethazine यूज़ होता है। तो आप ये देखो Promethazine जो है वो, वो बहुत सारे अलग अलग ब्रांड से बिकता है, जिसमें एवोमाइन पॉपुलर है, बट समझे कि आपको Promethazine नाम याद होगा तो आसानी से ये मेडिकेशंस का जो है आप यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। फिर फिनोथायजिन्स के अंदर देखो तो प्रोक्लोरपेराजिन है, कि प्रोक्लोरपेराजिन बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है ये वाला मेडिकेशन से, Ondansetron की तरह ही, परफिनाजिन करके है। फिर ब्यूटारोफिनोन है। तो अभी देखो प्रोक्लोरपेराजिन का ये कि ये एबर्ट का है कि एक्यूवर्ट करके ये यूज़ किया जाता है। तो प्रोक्लोरपेराजिन वर्टिगो के TREATMENT में भी यूज़ होता है कि जो चक्कर वगैरह आते हैं और NAUSEA VOMITING में भी यूज़ होती है। ब्यूटाइरोफिनोन्स जो होते हैं केमिकली उसके अंदर ड्रॉपेरिडॉल करके है, बेंजामाइड्स के अंदर मेटोक्लोप्रामाइड जो है, एंटीमस्करेनिक्स के अंदर हायोस्किन एंड एन के वन के अंदर एप्रीपिटेंट के जो कैप्सूल वगैरह जो है वो यूज़ किए जाते हैं। यूजुअली ये मेडिकेशन जो है वो सिर्फ एक लो तो ही आपको प्रिवेंट हो सकता है कि जब भी आपको ज़रूरत पड़ने पर सिर्फ एक टैबलेट से ही सबसे पहले लेना चाहिए। ज़रूरत पड़ने पर ही आप जो है वो पाँच या छः घंटे या सात आठ घंटे के बाद आपको दूसरी मेडिकेशंस लेनी चाहिए। तो हमेशा ये याद रखिए, दो मेडिकेशंस के बीच में मिनिमम एट आवर का जो है वो आपको गैप रखना चाहिए। और वो खास देखना चाहिए कि वो एस आर टैबलेट्स वगैरह होते हैं या फिर एक्सटेंडेड रिलीज टैबलेट है तो वो सिर्फ एक ही लेना होता है, ओनली वन, दिन में एक ही लेनी होती है और वो टैबलेट्स को तोड़ने नहीं होते, डायरेक्टली वो टैबलेट खानी होती है सस्टेन रिलीज या फिर एस आर टैबलेट्स के अंदर। फिर बात करते हैं ओवर द काउंटर कि NAUSEA VOMITING का जो रीज़न समझो कि ऐसा है कि फूड पॉइजनिंग वगैरह है, स्टमक डिस्कम्फर्ट के कारण हो रहा है, तो ये यहाँ पे देखो बिस्मथ सब सैलिसाइलेट यूज़ होता है कि जो अलग अलग डाइजेस्टिव सिम्टम जैसे कि heartburn, indigestion, nausea, vomiting, upset stomach, diarrhoea वगैरह को ट्रीट करता है। तो ये भी आप खास आपके घर पे रख सकते हैं कि जो ओवर द काउंटर अवेलेबल होता है ओटीसी, इसमें कोई प्रिस्क्रिप्शन वगैरह की ज़रूरत नहीं रहती, बिना प्रिस्क्रिप्शन के आप डायरेक्टली परचेस कर सकते हैं। और पॉपुलरली जब फूड पॉइजनिंग के कारण आपको NAUSEA VOMITING होता है तो उस वक्त ये काफ़ी यूज़फुल साबित होता है। एवोमाइन की जो ब्रांड नेम है Promethazine का, तो वो मोशन सिकनेस भी ट्रीट करता है, मॉर्निंग सिकनेस भी कई बार ट्रीट करता है। और ज़्यादातर यहाँ पे देखो उसके ऊपर कंटेनर के ऊपर ही ड्रॉ किया हुआ है कि ये एरोप्लेन दिखा गया है, जहाज है और ये कार है। तो जब आप ट्रैवल करते हैं किसी भी वे से, कि चाहे बाय रोड कर रहे हैं, बाय सी या फिर बाय एयर ट्रैवल कर रहे हैं, तो उस वक्त ये NAUSEA VOMITING को ट्रीट करेगा। फिर Domperidone देखो तो Domperidone के जो टैबलेट्स होते हैं वो भी NAUSEA VOMITING के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं, कि जिसको एंटी सिकनेस मेडिकेशन भी कहा जाता है, कि जो नोजिया भी स्टॉप करेगा एंड NAUSEA VOMITING दोनों को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। अब जानते हैं डिटेल में उसके क्लासिफिकेशन। तो एंटीकोलिनर्जिक्स जो होते हैं कि लाइक हायोस्काइन, स्कोपोलामाइन भी यूज़ किए जाते हैं, डाइसाइक्लोमिन भी कई बार यूज़ किया जाता है। कि कई बार क्या होता है कि जो और मसल स्पाजम्स होते हैं आपके स्टमक के अंदर, तो उसके कारण कई बार NAUSEA VOMITING हो जाती है। तो समझे कि डाइक्लोस्पास तब दिए जाते हैं कि जब NAUSEA VOMITING होने का जो रीज़न है वो स्पाजम्स है। तो ये एंटीकोलिनर्जिक्स उस वक्त जो है वो ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं कि यह डाइसाइक्लोमिन का इंजेक्शंस भी आता है। फिर आइसोप्टोहायोस्किन जो है स्कोपोलामाइन वगैरह के इंजेक्शंस अवेलेबल होते हैं, ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशंस भी यूज़ होते हैं। फिर एच वन एंटी हिस्टेमाइंस की जो Promethazine, डाइफिनहाइड्रामाइन, डाई डाइमेनहाइड्रीनेट है, डॉक्सिलामाइन है, मैक्लोजिन है, सिन्नारिजिन। तो देखो यहाँ पे डॉक्सिलामाइन आया, तो ये डॉक्सिलामाइन जो है वो सेफ कहते हैं हम प्रेगनेंसी के दौरान, कि जो हमने अभी डिस्कस किया कि उसके साथ विटामिन बी सिक्स भी रहता है, कुछ टैबलेट्स के अंदर फॉलिक एसिड भी इंक्लूडेड होता है। तो जो स्पेशली प्रेगनेंसी के दौरान NAUSEA VOMITING को ट्रीट करने के लिए डॉक्सिलामाइन जो है वो यूज़ किया जाता है। फिर ये सिन्नारिजिन आ गए, Promethazine के टैबलेट्स आ गए, मैक्लोजिन जो है, मैक्लिजिन्स वगैरह है, सिन्नारिजिन वगैरह। फिर न्यूरोलेप्टिक्स के अंदर ट्राइफ्लूप्रोमेजिन कि जब आगे जो हमने MEDICINES यूज़ की उससे किसी का NAUSEA VOMITING ट्रीट नहीं हो रहा है तो उस वक्त आप उसको लिए प्रोक्लोरपेराजिन यूज़ कर सकते हैं, ट्राइफ्लूमेजिन यूज़ कर सकते हैं, हेलोपेरिडोल भी यूज़ कर सकते हो। इनमें से एनी वन कोई भी एक जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। फिर मेटोक्लोप्रामाइड काफ़ी फेमस है, उसके जो टैबलेट्स वगैरह Domperidone है, सिसाप्राइड है, मोसाप्राइड एंड इटोप्राइड। तो ये प्रोकाइनेटिक्स है कि जो NAUSEA VOMITING में यूज़ होते हैं। फाइव हाइड्रोक्सीट्रिप्टामाइन, Ondansetron, Granisetron, ये हमने अभी सेट्रॉन्स की ऑलरेडी डिस्कस की। एन के वन के अंदर एप्रीप्रिटेंट, फोसाप्रिटेंट है। तो ये मेडिकेशंस हो गए ANTIEMETICS. अब जानते हैं उसके साइड इफेक्ट्स। तो जो बिस्मथ सबसैलिसाइलेट की हमने बात की तो उसके कारण डार्क कलर टंग हो सकते हैं कि ये वाले डायग्राम में आप देखो तो टंग जो है वो डार्क कलर दिख रही है आपको। फिर ग्रेस ब्लैक स्टूल की जो स्टूल होता है उसका कलर ग्रेस ब्लैक हो सकता है। एंटीहिस्टामाइंस के कारण ड्रॉसीनेस हो सकता है आपको, ड्राई माउथ जैसा हो सकता है। फिर जो डोपामाइन एगोनिस्ट एंटागोनिस्ट यूज होते हैं उससे भी ड्राई माउथ, फटीग, थकान होना, कॉन्स्टिपेशन, टिनाइटस मतलब कि ear ringing, muscle spasm, restlessness feel हो सकता है। न्यूरोकाइनिन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट एगोनिस्ट के कारण decrease urination, dry mouth, heart burn जैसे प्रॉब्लम हो सकते हैं। फिर दूसरे साइड इफेक्ट देखें तो सेरोटोनिन जो है फाइव हाइड्रोक्सीट्रिप्टामाइन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट, तो उनके कारण भी constipation, dry mouth, fatigue, corticosteroid के कारण इनडाइजेशन, एक्ने, इंक्रीज एपेटाइट वगैरह। कैनाबिनोइड्स जो है उनके कारण चेंज इन perception and dizziness, ये वगैरह साइड इफेक्ट्स जो है वो डेवलप हो सकते हैं। तो ये था हमारा special VIDEO LECTURE about the nausea vomiting, जिसके अंदर हमने उसके रीज़न भी सीख लिए कि कौन से रीजंस के कारण होता है, फिर साइन एंड सिम्टम्स सीख लिए, MEDICINES के बारे में सीखा, होम रेमेडीज़ के बारे में सीखा और साथों साथ ANTIEMETICS के साइड इफेक्ट्स के भी बारे में सीखा। तो thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। So good luck and all the best.